Hello everyone, welcome. Now we will study the subject Basic Principles of Radiotherapy of DRT Part Second. जैसा कि रेडियोथेरेपी में अपना टॉपिक चल रहा था advisory groups and regulatory agencies, that means कि अपने रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट में जैसा कि आपको पता है कि आयोनाइजिंग रेडिएशन हम यूज़ करते हैं, ionizing radiation harmful effects create करती है, तो ऑब्वियस सी बात है कि बहुत सारे अपने को यहाँ पे रूल और रेगुलेशंस को या फिर टर्म्स एंड कंडीशंस को फॉलो करना पड़ेगा। तो इन टर्म्स एंड कंडीशंस, ये रूल्स और रेगुलेशन कौन करता है, कौन बनाता है, किसके अंडर में ये चीज़ें होती है, तो कुछ कमेटीज़, कुछ कमीशंस, कुछ एजेंसीज, कुछ ग्रुप्स बनाए गए हैं। उन ग्रुप्स के बारे में हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे थे। तो जैसा कि हमने यहाँ पे डिस्कस किया था कि मेनली अपने सिलेबस में यहाँ पे चार ग्रुप है, आईसीआरपी, एनसीआरपी, एईआरबी और अनस्केयर, ठीक है। तो जो अपना फर्स्ट लेक्चर था उसमें हमने दो ग्रुप्स के बारे में डिस्कस किया था, आईसीआरपी और NCRP, international commission on radiological protection और national committee on radiation protection, ठीक है, या फिर रेडियोलॉजिकल प्रोटेक्शन। तो जैसा कि ये दोनों जो कमीशन थी, दोनों जो ग्रुप्स थे, इनके बारे में हमने यहाँ पे डिस्कस किया था। मेनली दोनों का काम एक ही था, ठीक है, बट यहाँ पे कुछ चीज़ें अलग थी। वो थी कि लेवल, इनका लेवल एक का था आपका इंटरनेशनल लेवल पे एक कमेटी थी इंटरनेशनल लेवल पे, और एक थी आपकी नेशनल लेवल पे। जैसा कि कमीशन और कमेटी की बात की जाए तो एक ही चीज़ है यहाँ पे ऑन रेडिएशन प्रोटेक्शन या फिर रेडियोलॉजिकल प्रोटेक्शन। दैट मीन्स कि रेडिएशन से प्रोटेक्ट करने के लिए, अब प्रोटेक्ट किसको करेंगे अपन, अपना environment, human beings, animals. That means जहाँ जहाँ पे रेडिएशन हार्मफुल इफेक्ट्स क्रिएट कर रही है उन सब चीज़ों को रेडिएशन से प्रोटेक्ट करने के लिए rule, regulation, terms, conditions, guidelines, ये सब कौन प्रोवाइड कराता है आपको, आईसीआरपी और एनसीआरपी। आईसीआरपी आपकी इंटरनेशनल लेवल पे प्रोवाइड कराती है और एनसीआरपी आपको नेशनल लेवल पे प्रोवाइड कराती है। तो जैसा कि अपना फर्स्ट लेक्चर था उसमें हमने ये डिस्कस किया था कि कब इनको फाउंड किया गया, किसने इनको फाउंड किया, दैट मीन्स कब बनाया गया, कितने वर्कर इनमें काम करते हैं, और एक जो मेन चीज़ थी वो थी यहाँ पे रिकमेंडेशन डोज लिमिट, ठीक है, कि इन दो कमेटियों ने क्या रेडिएशन प्रोटेक्शन को ध्यान में रखते हुए क्या-क्या डोज लिमिट्स रिकमेंडेड किए हैं, ठीक है। तो उन डोज लिमिट्स के बारे में भी हमने यहाँ पे अच्छे से डिस्कस किया था। तो आज का जो अपना मेन टॉपिक रहेगा वो आगे के जो दो ग्रुप्स थे ए ई आर बी और अनस्केयर, उनके बारे में डिस्कस करना रहेगा। तो उन दोनों में भी हम सबसे पहले बात करते हैं ए ई आर बी की, एटॉमिक एनर्जी रेगुलेटरी बोर्ड।
A E R B, इसकी फुल फॉर्म है atomic energy regulatory board. That means एक कोई भी एजेंसी है, ग्रुप है, ये तो आपको पता चल गया, यहाँ पे कमीशन है, कमेटी है, ठीक है। अब यहाँ पे चार वर्ड्स आ रहे हैं, इन वर्ड्स को समझो। सबसे पहले फर्स्ट आ रहा आपका एटॉमिक, एटम से रिलेटेड आ रहा है, ठीक है, मॉलिक्यूल से रिलेटेड आ रहा है यहाँ पे, ठीक है। एनर्जी, जो एटम्स की एनर्जी है यहाँ पे, तो ऑब्वियसली बात है कि अपन रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट से यहाँ पे इंटरेक्ट कर रहे हैं, तो ऑब्वियसली बात है रेडियो एक्टिव सोर्सेज से अपन इंटरेक्ट करेंगे। Radio active sources, atoms, molecules, उनकी जो एनर्जी है। रेगुलेटरी बोर्ड, तो जितनी भी ये जो एनर्जीज अपने पास हैं इनको रेगुलेशन करना, that means इनके रूल रेगुलेशन गाइडलाइंस प्रोवाइड कराना, ठीक है। It was founded on 15 November 1983 by the President of India by exercising the power given by the Atomic Energy Act to carry out certain regulatory and safety function under the Act. जैसा कि यहाँ पे बताया जा रहा है कि इसे 15 नवंबर 1983 को इंडिया के प्रेसिडेंट के द्वारा फाउंड किया गया था। That means स्टेब्लिश किया गया था, इस ग्रुप को बनाया गया था A E R B, atomic energy regulatory board. वो भी किस एक्ट के तहत? एटॉमिक एनर्जी एक्ट के तहत। एटॉमिक एनर्जी एक एक्ट है, ठीक है, तो उस एक्ट के तहत इंडिया के प्रेसिडेंट ने 15 नवंबर 1983 को एक ग्रुप, एक कमेटी बनाई थी, जिससे हम कुछ रूल्स, कुछ रेगुलेशंस दे सकें। किसके लिए? Safety functions under the act, जो हमारा एटॉमिक एनर्जी का जो एक्ट था उसके जो सेफ्टी फंक्शंस हैं, ठीक है, उनसे रिलेटेड रूल्स और रेगुलेशन प्रोवाइड कर सकें। The regulation of A E R B derived from the rules and notification under atomic energy act and the environmental protect act. दो एक्ट अपने यहाँ पे, एक एक्ट है इन्वायरमेंटल प्रोटेक्ट एक्ट और दूसरा है एटॉमिक एनर्जी एक्ट। तो ये जो दोनों एक्ट थे इनके ध्यान में रखते हुए, ठीक है, इन्हीं के अकॉर्डिंग इनके जो रूल्स थे, इनके जो नोटिफिकेशन थे, उन्हीं के अकॉर्डिंग ए ई आर बी के भी रूल्स और रेगुलेशन अपने को दिए गए थे। समझ में आया? यहाँ पे दो चीज़ें हैं मेन चीज़ कि ए ए आर बी की फुल फॉर्म क्या है, ए ई आर बी है क्या। यहाँ पे एक चीज़ और समझना कि जैसा कि अभी अपन ने यहाँ पे ये चीज़ें देखी कि founded by the president of India, that means कि ये नेशनल लेवल की कमेटी है, ये इंटरनेशनल लेवल की कमेटी नहीं है। That means कि ए ई आर बी आपका N C R P, national commission on radiation protection, इसके अंडर में वर्क करता है, ठीक है। और इसका दो मैं मतलब या फिर इसको फाउंड करने का एम क्या था कि जो एटॉमिक एनर्जी एक्ट था उसके जो रूल और रेगुलेशंस थे उनको फॉलो करने के लिए, ठीक है। 1986 के अंदर जो ये इन्वायरमेंटल प्रोटेक्ट एक्ट था इसके जो रूल और रेगुलेशन या नोटिफिकेशन थे उनके अकॉर्डिंग ए ई आर बी के रेगुलेशंस दिए गए थे। अब इसके बात करते हैं अपन मिशन की कि ए ई आर बी का मेन मिशन क्या है, एम क्या है। To ensure that the use of ionizing radiation and nuclear energy in India does not cause undue risk to health and environment.
अनड्यू मीन्स यहाँ पे आपका अनवांटेड, ठीक है, जो अपने को नहीं चाहिए, ठीक है। तो ये सब चीज़ें इंश्योर करने के लिए कि जो आयोनाइजिंग रेडिएशन है या फिर जो आपकी न्यूक्लियर एनर्जी है वो इन्वायरमेंट के ऊपर कोई किसी भी प्रकार का अनुचित हेल्थ रिस्क ना डाले, ठीक है, वहाँ पे हेल्थ रिस्क ना हो, कोई भी अनुचित अनवांटेड जो अपने को नहीं चाहिए इस प्रकार का किसी भी प्रकार का, that means यहाँ पे रेडिएशन हजार्ड की बात की जा रही है कि कोई भी रेडिएशन से हजार्ड नहीं हो। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखने के लिए that means radiation hazard को कम करने के लिए इसका क्या था, मेन मिशन था। It is supported by the number of committees and give regulations like, जो आपका ई ई आर बी है वो इंडिपेंडेंटली वर्क नहीं करता है, डिपेंडेंटली, that means ये बहुत सारी कमेटीज़, बहुत सारे ग्रुप्स, बहुत सारी एजेंसीज के साथ मिलकर काम करता है एंड गिव रेगुलेशंस। और इसके रेगुलेशंस के बारे में अब अपन डिस्कस करेंगे कि क्या-क्या रेगुलेशन इसने दिए थे। जैसा कि अगर अपन बात करें यहाँ पे रूल्स ऑफ ए ई आर बी की, जैसा कि आपके सिलेबस में एक वर्ड है रूल्स ऑफ ए ई आर बी। अगर आप ए ई आर बी की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके अगर आप रूल्स ऑफ ए ई आर बी देखते हो तो रूल्स ऑफ ए ई आर बी इतने हैं कि जितना आपका यहाँ पे रेडियोथेरेपी का भी सिलेबस नहीं है। यहाँ पे अपन मेन और इम्पोर्टेंट इसके रेगुलेशंस की बात करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले जो अपना रेगुलेशन है वह है लाइसेंस का। That means अपने जितने भी यहाँ पे टेलीथेरेपी, ब्रेकीथेरेपी या फिर आप x ray diagnostic, M R I, C T जितनी मशीन्स वगैरह जहाँ पे आयोनाइजिंग रेडिएशंस यूज़ होती हैं उसका जो लाइसेंस है वो आपको कौन प्रोवाइड कराता है, वो ए ई आर बी ही देता है। Handling of diagnostic x-ray, teletherapy, brachytherapy licence is granted by the E E R B. Atomic energy regulatory board ही आपको लाइसेंस प्रोवाइड करता है teletherapy, brachytherapy, diagnostic x-ray, CT scan, ठीक है, इन सब में that means वो जो रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट के वो डायग्नोस्टिक प्रोसीजर जिनमें आयोनाइजिंग रेडिएशन होती है, जो हार्मफुल इफेक्ट्स क्रिएट कर सकते हैं या फिर जिनके लिए एक स्किल वर्कर की ज़रूरत होती है। फॉर एग्जांपल एम आर अपना जो है एम आर आई है, एम आर आई के अंदर अपन आयोनाइजिंग रेडिएशन यूज़ नहीं कर सकते, बट ये नहीं है कि एम आर आई भी हर कोई कर लेगा, उसके लिए भी अपने को लाइसेंस की ज़रूरत होती है। तो वो लाइसेंस आपको कौन प्रोवाइड कराता है, ए ई आर बी प्रोवाइड कराता है, ठीक है। Now we will discuss about the second regulation which is design certification. जैसा कि हम एक पढ़ते आते हैं लेआउट, ठीक है, या फिर अपन बात करें कि आपका जो डिपार्टमेंट है रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट में आपकी जितनी भी डायग्नोस्टिक मशीन्स हैं, ठीक है, उनकी जो डिज़ाइन है वो कौन आपको स्पेसिफाई करता है? E E R B specify करता है। All the department should be designed according to the safety specification given by the A E R B safety code. A E R B के अकॉर्डिंग जो सेफ्टी कोड है, दैट मीन्स कि किस तरीके से अपने को रेडिएशन से प्रोटेक्ट करना है, उन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ही सारी चीज़ें की जाती हैं यहाँ पे, ठीक है। Type approval no objection certificate N O C, type approval certification और no objection certificate for equipments of foreign made should be necessary before installation. जब अपन रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट में कोई भी इक्विपमेंट इंस्टॉल करते हैं तो वो इक्विपमेंट जो कि आपके फॉरेन मेड है तो उनके लिए एनओसी, ठीक है, या फिर उनको अप्रूव करना कि आप इनको यूज़ कर सकते हो, या फिर एनओसी का मतलब नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट कि आप उनको यूज़ कर सकते हो, कोई ऑब्जेक्शन नहीं है। ये एनओसी आपको कौन प्रोवाइड करता है? E E R B provide करता है। That means E E R B के परमिशन के बिना आप कोई भी फॉरेन मेड रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट के इक्विपमेंट्स यूज़ नहीं कर सकते। लेआउट अप्रूवल एंड रजिस्ट्रेशन, आपने अभी जो आपका रेडियोथेरेपी का जो कोर्स चल रहा है उसमें आपने बहुत सारी चीज़ें पढ़ी थी कि layout of x-ray, layout of radiotherapy department, ठीक है। तो दैट मीन्स जितने भी आपके यहाँ पे रेडियोथेरेपी या फिर रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट में जितने भी डायग्नोस्टिक प्रोसीजर होते हैं वहाँ पे जो उनका लेआउट है वो आपको, या फिर उनके लिए जो रूल्स और रेगुलेशंस होते हैं वो कौन गाइड करता है आपको? ए ई आर बी ही गाइड करता है। All the layouts like diagnostic x-ray unit, जो आपकी एक्सरे यूनिट है, सी टी हो गया, एंजियोग्राफी हो गया, एम आर आई हो गया, should be registered to get licence approval. सबसे पहली बात कि वो रजिस्टर्ड होने चाहिए, ठीक है, उनके पास लाइसेंस होना चाहिए। और ये तो हो गया उनका लेआउट का अप्रूवल लेने के लिए, एंड रजिस्ट्रेशन, उनका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। और फिर उनका अप्रूवल लेने के बाद में जो लेआउट के लिए गाइडलाइंस आपको ए ई आर बी प्रोवाइड कराता है, that means E R A E R B जो आपको गाइडलाइंस देगा उन्हीं के अकॉर्डिंग आपको ये सब चीज़ें या फिर इन सबको अरेंज करना होगा, डिज़ाइन करना होगा, बनाना होगा, कंस्ट्रक्ट करना होगा। तो यहाँ पे तीन और नए अपन ने मिशंस पढ़े। फर्स्ट आपका डिजाइन सर्टिफिकेशन, किस तरीके से आप रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए डिज़ाइन करते हो। टाइप अप्रूवल, कोई भी फॉरेन मेड जो आपके इक्विपमेंट्स है उनको यूज़ करने के लिए आपको अप्रूवल लेनी होगी, और लेआउट के लिए या फिर जो मशीन्स आप यहाँ पे इंस्टॉल कर रहे हो उसके लिए आपको रजिस्ट्रेशन होना बहुत ज़रूरी है। तो ये सब चीज़ें कौन देखता है? ए ई आर बी देखता है, एटॉमिक एनर्जी रेगुलेटरी बोर्ड देखता है। अब अपन बात करते हैं अपने नेक्स्ट मिशन की, फिफ्थ मिशन जो कि ए ई आर बी का है।
या फिर रेगुलेशन की बात की जाए, installation inspection, all the machine should be inspected by the licence, ठीक है। दैट मीन्स कि आपने जो ए ई आर बी है उसने अप्रूव्ड कर दिया, अप्रूव करने के बाद में मशीन्स इंस्टॉल कर ली, लेकिन इंस्टॉलेशन के बाद में उसका इंस्पेक्शन भी किया जाता है, ठीक है। और ये इंस्पेक्शन भी कौन करता है, ई ई आर बी ही करता है कि उसके फर्स्ट ऑफ ऑल उसके पास लाइसेंस है या नहीं है, है तो फिर उसने जो रूल्स और रेगुलेशंस थे ए ई आर बी उसके अकॉर्डिंग इंस्टॉलेशन किया है या नहीं किया है। डीकमीशन ऑफ इंस्टॉलेशन, जैसा कि अभी तक अपन ने बात की सारी इंस्टॉलेशन की, जब भी अपन इंस्टॉलेशन करेंगे रजिस्ट्रेशन होगा, लेआउट होगा, डिज़ाइन होगा, टाइप ऑफ अप्रूवल होगा, सब आपको ई ई आर बी देता है। बट अगर आप सोच रहे हैं ऐसा कि जब आपको decommission that means withdraw, that means जब आप इन सब चीज़ों को बंद करना चाहते हो, ठीक है, तो उस वक्त भी आप अपनी मर्जी से नहीं कर सकते उन सब चीज़ों को। दैट मीन्स जो भी रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट में जो भी आपका डायग्नोस्टिक मशीन काम कर रही है, अगर आप उसको बंद करना चाहते हो हमेशा के लिए, तो उसके लिए भी आपको क्या करना होगा, ए ई आर बी से अप्रूवल लेना होगा। The decommission of diagnostic x-ray, teletherapy, brachytherapy should be taken approval of A E R B. A E R B का अप्रूवल के बिना आप इन सब मशीन्स को जिनको आपने इंस्टॉल किया था, इंस्टॉल करते वक्त भी आपको ए ई आर बी का अप्रूवल चाहिए और उनको फिर अनइंस्टॉल करते हुए, दैट मीन्स उनको बंद करते हुए भी आपको क्या चाहिए, ए ई आर बी का अप्रूवल चाहिए। Certification of R S O, R S O की बात की जाए तो रेडिएशन सेफ्टी ऑफिसर, ठीक है, should get the duties and functions only after obtaining certificate from the competent authority. That means कि ए ई आर बी के द्वारा अगर आपको विदाउट अथॉरिटी जो आर एस ओ है उसका भी सर्टिफिकेट नहीं मिलता है। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप आर एस ओ बन जाते तो उसके बाद में भी आपको ए ई आर बी के द्वारा अथॉरिटी दी जाती है, ट्रेनिंग वगैरह होती है। दैट मीन्स सारे के सारे जो फंक्शंस है, सारे के सारे जो रूल्स और रेगुलेशंस है वो ए ई आर बी के ही अंडर में किए जाते हैं। सर्टिफिकेशन ऑफ सर्विस एनर्जीज, जैसा कि जितनी भी आपकी मशीन्स है उनको क्या चाहिए, वीकली मंथली सर्विसेज चाहिए, तो वो जो सर्विस इंजीनियर या फिर जो सर्विस करता है उसके पास भी क्या होना चाहिए, अप्रूवल होना चाहिए, लाइसेंस होना चाहिए। ओनली पर्सन्स होल्डिंग सर्टिफिकेट, जिसके पास सर्टिफिकेट हो फ्रॉम कॉम्पिटेंट अथॉरिटी, ठीक है, ई ई आर बी की किसी भी सर्टिफाइड अथॉरिटी से अगर उसके पास में सर्टिफिकेशन है, authority shall shall undertake servicing of the, वो क्या कर सकता है, इन सब मशीन्स की सर्विसिंग कर सकता है। दैट मीन्स कि विदाउट अप्रूवल, विदाउट सर्टिफिकेट, अगर ए ई आर बी का आपके पास में सर्टिफिकेट या फिर अप्रूवल नहीं है तो उसके बिना आप किसी भी मशीन की सर्विसिंग नहीं कर सकते। तो ये चीज़ें हैं, ये वैसे आपकी रूल्स और रेगुलेशन में ही आती हैं। अब जैसे कि यहाँ पे अगर अपन फॉर एग्जांपल बात करते हैं कि आपका सर्टिफिकेशन ऑफ आर एस ओ है, तो आर एस ओ को भी यहाँ पे बहुत सारे रूल्स होंगे, उनके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस नहीं करेंगे। अब अपन बात करते हैं कुछ डिपार्टमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की।
हर डिपार्टमेंट की अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी आपको कौन बताता है? ई ई आर बी ही बताता है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ऑफ डिफरेंट डिपार्टमेंट। सबसे पहले अपन बात करते हैं responsibility of the employer. Radiology department में जो कोई भी आपका वर्कर है, चाहे वो आपका एक्सरे यूनिट में हो, चाहे आपका सीटी की मशीन में हो, चाहे वो एम आर आई में हो, या फिर चाहे वो आपका टेलीथेरेपी या ब्रेकीथेरेपी में हो, उस एम्प्लॉयर या फिर उस वर्कर की क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होनी चाहिए, ये आपको ई ई आर बी क्या-क्या बताता है उसके बारे में डिस्कस करते हैं। Every employer should carry out their function effectively. ठीक है, कोई भी एम्प्लॉयर है उसको अपना कार्य अच्छे से करना है। ठीक है, he she should provide dose record and health report of the patient. जो भी पेशेंट है उसकी जो भी हेल्थ रिपोर्ट है उसके बारे में और उसका डोज रिकॉर्ड, उसको कितनी डोज आपने दी, ये सारा का सारा रिकॉर्ड उस एम्प्लॉयर को उसका जो अप अथॉरिटी है, जो उसके ऊपर अथॉरिटी है, उसको प्रोवाइड करना होगा। Should inform the RSO or any other worker when he she leaves the department or in emergency situation. या तो किसी इमरजेंसी सिचुएशन में या फिर जब उसकी ड्यूटी ऑफ हो जाती है तो वो उस डिपार्टमेंट को लीव करता है, छोड़ता है, तो उस वक्त उसको अपने ऊपर जो अथॉरिटी है या तो उसको इन्फॉर्म करना होगा, अदरवाइज आरएसओ को इन्फॉर्म करना होगा, रेडिएशन सेफ्टी ऑफिसर को। विदाउट इन्फॉर्म किए वो वहाँ से नहीं जा सकता। ये सब चीज़ें किसकी आती है? रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ एम्प्लॉयर में आती है। He she should inspect the radiation source and ensure physical security of source at all time. जैसा कि आपकी जो रेडियोथेरेपी होती है, रेडियोथेरेपी में जो आपका रेडिएशन का सोर्स है उसको टाइमली, that means weekly, आप पीरियोडिकली उनको क्या करना है, चेक करना है कि वो एकदम सेफ है या नहीं है। कई बार क्या होता है कि रेडिएशन लीकेज हो जाती है तो that means वो हार्मफुल इफेक्ट्स कर रही है। ये सब चीज़ें चेक, सबसे पहले जो चेक करने का काम होता है इनको, वो किसका होता है? आपका एम्प्लॉयर का होता है। बाद में एम्प्लॉयर क्या करता है कि उन चीज़ों को उससे जो ऊपर अथॉरिटी है उनको वो बताता है। That means वो वहाँ पे एक्शन नहीं ले सकता, उसका काम है केवल चेक करना। चेक करने के बाद में हर एक चीज़ के बारे में क्या करना, अपने से ऊपर अथॉरिटी को बताना। जब वो अथॉरिटी कोई आपको आदेश देती है तो उसी के अकॉर्डिंग उसको चलना होता है। That means कि एम्प्लॉयर जो होता है वो उसके ऊपर जो अथॉरिटी होती है, जो आपका आरएसओ होता है, रेडिएशन सेफ्टी ऑफिसर, उनके अकॉर्डिंग ही चलता है। वो अपने मन से कोई भी डिसीजन नहीं ले सकता। उसका काम होता है रिकॉर्ड्स को प्रोवाइड करना। जितने भी रिकॉर्ड हो रहे हैं आप वहाँ पे डोज का रिकॉर्ड है, पेशेंट की हेल्थ रिपोर्ट भी, आपके जो मशीन है उसका रिकॉर्ड है, वो सारा का सारा रिकॉर्ड ऊपर की जो अथॉरिटी है उसको प्रोवाइड कराना।
अब अपन बात करते हैं यहाँ पे responsibility of the licensee. Licensee का मतलब जिसके पास लाइसेंस है उसकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है। फॉर एग्जांपल कोई भी आप डायग्नोस्टिक सेंटर चला रहे हो, लाइसेंस किसी और के पास में और वहाँ पे टेक्नीशियन कोई और है, तो टेक्नीशियन जो था, वर्कर जो था, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में हमने डिस्कस कर लिया। बट हम यहाँ पे सोचते हैं कि जो आपका लाइसेंसी होगा उसकी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी, लाइसेंसी that means जिसने लाइसेंस अप्रूव कराया है उसके पास या फिर उसकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं। वो क्या क्या होती हैं? The licensee is responsible for the implementation of all the terms and conditions. जितने भी ए ई आर बी के रूल और रेगुलेशन है उनका पालन करना, ठीक है, वो किसके, उसके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन होगा? लाइसेंसी होगा। एम्प्लॉयर जो आपका वहाँ पे वर्क कर रहा है उससे ए ई आर बी के द्वारा रूल और जो रेगुलेशन दिए जाते हैं उनका पालन करवाना, इसके लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होगा? लाइसेंसी होगा, ठीक है। Licensee should see all the written process and documents for the planning of layout and machine setup. जो भी आपकी मशीन सेटअप हो रही है, जो भी आपका प्लानिंग है, लेआउट है किसी भी सेंटर का, फॉर एग्जांपल आपका एक्सरे, सिटी, हमारे जो भी है, उन सब की जो भी डॉक्यूमेंटेशन प्रोसेस है वो कौन करेगा? लाइसेंसी ही करेगा। Licensee should provide rules for the safe disposal of radiological waste. Radiological waste के लिए जो, जो आपका रेडियोलॉजिकल वेस्ट है उसका सेफ डिस्पोज करना, आपको पता है कि रेडियोलॉजिकल वेस्ट क्या है, हार्मफुल है, तो इसके लिए रूल्स कौन प्रोवाइड करेगा? लाइसेंसी प्रोवाइड करेगा, ठीक है। That means लाइसेंसी को अथॉरिटी है इतनी कि वो रेडियोलॉजिकल जो वेस्ट हो रहा है उसको सेफली डिस्पोज कर सके। That means वहाँ पे उसको ऊपर पूछने की ज़रूरत नहीं है, बट उससे ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है ये कि वो उसको सेफ ही डिस्पोज करे, ठीक है। The licensee should maintain record of worker, workers का रिकॉर्ड होना चाहिए उसके पास में। Maintain radiation protection equipment and monitoring instrument, जितने भी आपके रेडिएशन प्रोटेक्शन इक्विपमेंट है वो सारे के सारे मेंटेन होने चाहिए। दैट में ऐसा नहीं है कि लाइसेंसी ने लाइसेंस ले लिया, कोई भी डायग्नोस्टिक सेंटर खोल दिया, उसने वहाँ पे वो वर्कर्स को क्या कर रहा है कि रेडिएशन प्रोटेक्शन के इक्विपमेंट्स प्रोवाइड नहीं करा रहा है, ऐसा नहीं चलेगा। रेडिएशन प्रोटेक्शन के जितने भी इक्विपमेंट्स हैं वो सारे के सारे उसको प्रोवाइड कराने होंगे। एंड मॉनिटरिंग इंस्ट्रूमेंट, जैसे कि रेडिएशन मॉनिटरिंग जो आपकी डिवाइसेज है, अपन ने बात की area monitoring devices, personal monitoring devices, ये सारी के सारे जो डिवाइसेज हैं, इंस्ट्रूमेंट्स हैं, ये भी उसको वहाँ पे प्रोवाइड कराने होंगे। तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं आपके लाइसेंसी की। That means जो लाइसेंस लेता है, जिसके नाम से लाइसेंस है, उसकी भी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, उन्हीं के बारे में हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं कि उनकी क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। ऐसा नहीं है कि लाइसेंसी की कोई भी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होगी। नेक्स्ट डिस्कस करते हैं अपन इसके नेक्स्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में।
Record radiation exposure and maintain this record. जो भी रेडिएशन एक्सपोजर हो रहा है, चाहे वो थेरेपी का हो, चाहे वो एक्सरे यूनिट का हो, वो सारा का सारा रिकॉर्ड करना। दैट मीन्स रिकॉर्ड करेगा एम्प्लॉयर, बट वो एम्प्लॉयर क्या करेगा, एम्प्लॉयर को वो रिकॉर्ड लाइसेंसी तक देना और लाइसेंसी को वो रिकॉर्ड रखना है अपने पास, ठीक है। एंड मेंटेन this record, और इन रिकॉर्ड्स को मेंटेन करना है। दैट मीन्स ये नहीं है कि रिकॉर्ड उसने दिया और आपने उसको वेस्ट कर दिया, उसको मेंटेन करना है। Prepare emergency plan with R S O. आपका जो डिपार्टमेंट है, जो भी आपने डायग्नोस्टिक सेंटर ओपन किया है, ठीक है, वहाँ पे अगर इमरजेंसी कंडीशन आ जाए तो उसके लिए प्लानिंग, ठीक है, कि अगर इमरजेंसी फॉर एग्जांपल आपका सोर्स लीक हो जाना, फायर वगैरह, तो इस कंडीशन के अंदर जो भी प्लानिंग होगी वो आर एस ओ के साथ में मिलके कौन करता है, लाइसेंसी। लाइसेंसी को आर एस ओ के रेडिएशन सेफ्टी ऑफिसर के साथ में मिलके ये सारी चीज़ें प्लानिंग करनी होती है। पीरियोडिक इन्वेस्टिगेशन और quality assurance done by the R S O, ठीक है। आर एस ओ जो है आपका रेडिएशन सेफ्टी ऑफिसर, वो पीरियोडिकली क्वालिटी एश्योरेंस, जो आपकी आपकी मशीन है उनकी quality Q A Q C check कर रहा है नहीं कर रहा है, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी भी लाइसेंस की है। दैट मीन्स उसको चेक कराना होगा, ठीक है। अगर आर एस ओ ये चीज़ें ध्यान नहीं दे रहा है तो लाइसेंसी की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो आर एस ओ को इन्फॉर्म करे कि वो मशीन की क्यू ए क्यू सी वगैरह चेक करके जाए, क्वालिटी एश्योरेंस और क्वालिटी कंट्रोल्स को चेक करके जाए। The licensee should ensure all the safety standard, safety codes, safety aids and safety manual issued by the competent authority, ठीक है। लाइसेंसी को जिस अथॉरिटी ने लाइसेंस दिया है उस अथॉरिटी के अकॉर्डिंग जो भी सेफ्टी रूल्स है, जो भी सेफ्टी कोड्स है, जो भी सेफ्टी स्टैंडर्ड वैल्यूज़ दी गई हैं, सेफ्टी मैनुअल जो भी है, उन सब का ध्यान रखना होगा। किसको? लाइसेंसी को। तो दैट मीन्स अपने को यहाँ पे पता चल रहा है कि रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट में डायग्नोस्टिक सेंटर का लाइसेंस लेना ही मुश्किल नहीं है, यहाँ पे उसके रूल्स और रेगुलेशंस को फॉलो करना भी बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। Now we will discuss about the responsibility of the RSO. Radiation safety officer की क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज होनी चाहिए। Carry out QA test of machine and source. जो भी आपकी मशीन है, जो भी आपका रेडियो एक्टिव सोर्स है, उसका क्वालिटी एश्योरेंस टेस्ट कौन करता है? आरएसओ करता है। जैसे कि अभी आपने बात की थी लाइसेंसी में कि लाइसेंसी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो आरएसओ से ये चीज़ें करवाए, ठीक है। अगर R S fellow first of all तो आरएसओ की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो मशीन और सोर्स का क्यूए करे, बट फिर भी अगर वो नहीं कर पा रहा है, भूल गया है किसी या फिर किसी कंडीशंस के अकॉर्डिंग, तो जो आपका लाइसेंसी है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो उसको इन्फॉर्म करे इन सब चीज़ों के लिए। Instruct the workers about radiation hazard and safety and good work practice. That means जितने भी वर्कर जो काम कर रहे हैं उनको इंस्ट्रक्ट करे, उनको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करे कि किस तरीके से हम रेडिएशन हजार्ड से बच सकते हैं, जितने भी सेफ्टी गाइडलाइंस हैं उनके बारे में उनको बताना और उनकी जो प्रैक्टिस, दैट मीन्स उनको अच्छे से वर्क के बारे में, ठीक है, वहाँ पे समझाना। ये सब चीज़ें भी किसके अंडर में आती है? आर एस ओ के अंडर में ही आती है।
Supervise the area and maintain the record. जो भी आपका डायग्नोस्टिक सेंटर का जो एरिया है उसको सुपरवाइज करना, रिकॉर्ड मेंटेन करना, ये सब किसके अंडर में है? आरएसओ के अंडर में। Should advise the licensee for the modification of dose of pregnant worker and safety and security of radioactive source. That means RSO की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो लाइसेंसी को इन्फॉर्म करे, ठीक है, या फिर उसको एडवाइस करे, उसको सलाह दे कि किस तरीके से जितने भी सेफ्टी गाइडलाइंस है उनके बारे में, उनका जो भी मॉडिफिकेशन आया है उनके बारे में उसको एडवाइस करना। Security of the radioactive source, जो भी आपका रेडियो एक्टिव सोर्स है उसको किस तरीके से हम सिक्योर कर सकते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में एडवाइस प्रोवाइड करना। Should inform the authority whenever he she leaves the employment. और ये जो चीज़ें हैं ये आपकी ज़रूरी नहीं है कि जो हमने एम्प्लॉयर में पढ़ी थी कि एम्प्लॉयर जब अपनी जो ड्यूटी है वो ऑफ करता है तो उसको अथॉरिटी को इन्फॉर्म करना है, ठीक है। ऐसा ही आरएसओ में भी होता है, जब आरएसओ अगर अपनी ड्यूटी ऑफ कर रहा है तो उसको भी उससे ऊपर जो अथॉरिटी होगी उसको इन्फॉर्म करना होगा। विदाउट इन्फॉर्म किए कोई भी अथॉरिटी, ये चीज़ें यहाँ पे ही नहीं होती आपका, आप चाहे नर्सिंग में चले जाओ, ठीक है, आप किसी भी डिपार्टमेंट में चले जाना, जब आप अपनी ड्यूटी ऑफ करते हो तो आपको अपने से ऊपर जो अथॉरिटी होती है उसको इन्फॉर्म करना होता है। तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी हर एक वर्कर की होती है, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर का हो या फिर आपके गवर्नमेंट सेक्टर का हो या फिर किसी भी सेक्टर का हो, ठीक है। तो ये सब अपन ने बात की यहाँ पे ई ई आर बी की, ठीक है। अब अपन बात करते हैं अनस्केयर की। अनस्केयर क्या है? वैसे देखा जाए तो अनस्केयर आपके सिलेबस में नहीं है। आपके सिलेबस में दो ही चीज़ें मेन थी, एक था आई सी आर पी और एक था A E R B. I C R P international commission on radiological protection और A E R B atomic energy regulatory board. N C R P हमने इसलिए पढ़ा क्योंकि N C R P I C R P से रिलेट करता है, इसलिए हमने एन सी आर पी पढ़ा। अनस्केयर आपके सिलेबस नहीं है, बट अगर कई बार क्या होता है कि इसका क्वेश्चन वाइवा में पूछ लिया जाता है, इसलिए हम यहाँ पे पढ़ रहे हैं। ये यूनाइटेड नेशन की एक कमेटी है, तो इसके बारे में हम यहाँ पे थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं shortly. United Nation scientific committee on the effects of atomic radiation, that means UNSCEAR की फुल फॉर्म क्या है आपकी? United Nation scientific committee on the effects of atomic radiation. ये यूनाइटेड नेशन की जो एक नेशनल लेवल की अगर अपन बात करें तो नेशनल लेवल की कमेटी है, ठीक है। UNSCEAR was establish founded by the General Assembly of the United Nation on 3 December 1995। उन्नीस सौ पचानवे तीन दिसंबर को जो यूनाइटेड नेशन की जो जनरल असेंबली थी उसके द्वारा अनस्केयर को एस्टेब्लिश और फाउंड किया गया था। In the United Nation system it is form to study and report the levels and effects of exposure of ionizing radiation. जैसा कि अपन यहाँ पे पढ़ रहे हैं, जो आपका ए ई आर बी यहाँ पे काम करेगी, उसी तरीके से अनस्केयर यूनाइटेड नेशन में वर्क करेगी। कुछ रूल्स और रेगुलेशंस का डिफरेंस हो सकता है, बट जो एम होगा वो दोनों का सेम होगा। यहाँ पे क्या है अपना and effects of exposure to ionizing radiation, जो आयोनाइजिंग रेडिएशन का एक्सपोजर लग रहा है उसमें क्या क्या इफेक्ट्स हो रहे हैं, हार्मफुल हजार्ड्स हो रहे हैं, उन सब के लेवल्स के बारे में रिपोर्ट स्टडी करना, ये सब किसके अंडर आता है, अनस्केयर के अंडर में आता है। Government and organisation throughout the world depends on committee protective measures done by the scientific evaluation of the ionizing radiation. जो भी आपकी आयोनाइजिंग रेडिएशन है उसका जो भी साइंटिफिक इवेल्युएशन होता है, ठीक है, जो भी उसके मेजरमेंट्स हो रहे हैं, प्रोटेक्टिव मेजरमेंट्स हो रहे हैं, वो सारे के सारे आपकी अनस्केयर की जो कमिटीज़ हैं उनके ऊपर डिपेंड करते हैं, ठीक है। ये एक नॉर्मल छोटी सी कमेटी, that means देखा जाए तो यूनाइटेड नेशन की एक कमेटी है, बट यहाँ पे अपने सिलेबस में नहीं है, वाइवा के लिए अपन ने इसको थोड़ा सा डिस्कस किया है। तो अपना जो टॉपिक था advisory group and regulatory agencies, वो अपना यहाँ पे कंप्लीट होता है। मेनली चार ग्रुप्स के बारे में अपने को डिस्कस करना था, जिसमें से तीन अपने सिलेबस में थे, एक अपने सिलेबस में नहीं था, बट कई बार यहाँ पे वाइवा में पूछा जाता है, इसलिए इसको हमने यहाँ पे डिस्कस किया है। Thank you.